गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब। ये 15 अगस्त की सुबह है और 15 अगस्त का वीडियो इतना late से क्यों आया मैं आपको आगे बताऊंगी। और ये देखिए कितना अच्छा फूल खिला है। आप लोगों में से जो पुराने हैं उनको पता होगा, ये सारा क्रिएशन मेरा है। मैंने खुद ये पॉट बनाया है, ये तुलसी का पिंडा बनाया है और भी पॉट वगैरह बना रही हूँ, आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ये आज़ादी की सुबह है, तो सुबह सुबह ये कुछ लोग देखेंगे वॉक के लिए जा रहे हैं। तो आज मैंने बाबू को भी सुबह उठाया है क्योंकि बाबू 8:30 बजे के आसपास इनके साथ ऑफिस के लिए निकल जाएगा, उसके बाद आएगा तो फिर इसके स्कूल में प्रोग्राम है 10:30 बजे से। और आज 15 अगस्त है तो इंडिपेंडेंस डे भी है। और ये शुक्ला सप्तमी जो सावन का होता है, शुक्ला सप्तमी, उस दिन हम लोगों के यहाँ खीर पूड़ी सब्जी बनता है वो है। और मेरे हस्बैंड का बर्थडे भी है। तो सब कुछ मैं आप लोगों के साथ अभी शेयर करूँगी। तो सबसे पहले मैंने बालकनी का आपको लुक दिखा के मैं यहाँ किचन आ गई हूँ और चाय बनाऊँगी। तो अभी फ़िलहाल ये आधा केजी दूध लेकर ये भी टहलने गए थे, आज मैं टहलने नहीं गई थी, तो ये दूध लेकर आए और बाकी दूध वाला आज 2.5 किलो दूध पहुँचा देगा। तो मैं चाय बना लेती हूँ। मुझे लगा था ये एक साथ ही लेते आएंगे, तो मैं जब ये बाबू को छोड़ने आएंगे 10 बजे के आसपास, तो मेरा यही मानना था कि मैं इनके लिए रेडी कर लूँगी सब्ज़ी पूड़ी और खीर। लेकिन चूँकि दूध इन्होंने कहा है कि वो late से ही लेकर आएगा, 8 8:30 बजे के आसपास लेकर ही आएगा। अब देखती हूँ कब तक वो पहुँचाता है और ये खा कर जा पाते हैं या नहीं। तो यहाँ पर मेरा चाय पत्ती भी आज शॉर्ट कर गया था और चीनी भी कर गया था, शॉर्ट ख़त्म हो गया था। तो मैं सबको यहाँ पर कंटेनर में रख लूँगी। और जब तक चाय चढ़ाई मैंने सारे बर्तन को मैंने लगा दिया, जो कि मेरा पुराना आदत है। तो आप देख रहे हैं Achievementinall, मैं हूँ आपके साथ नम्रता। चैनल पर जो भी नया है चैनल सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो लाइक करिएगा, वीडियो तो पसंद आना ही आना है। dear, ये वीडियो आप लोगों को 16 अगस्त या 17 अगस्त को मिलना था, लेकिन आज मिल रहा है। तो हुआ ये था कि मेरा ये वीडियो डिलीट हो गया था। मैंने बहुत ही मुश्किल से इसको रिकवर किया है और 2-3 दिन का समय इसीलिए इसमें लगा कि एक ही काम मेरे पास नहीं रहता है, जैसा कि आप लोग जानते हैं। इसीलिए अगर मैं पूरा फोकस इसी वीडियो पर देती तो आप लोगों को अब तक मिल गया होता, लेकिन मुझे और भी कई काम करने होते हैं। परिवार में कुछ परेशानी भी चल रही है, जो कि मैं खुश होकर सब कुछ आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि दुख सुख आते जाते ये तो है ही। तो यहाँ पर मेरा चाय बन गया है और चाय बनाकर इनको ये नहाने जाएंगे, बाबू को नहलाएंगे, फिर मैं बाबू को ड्रेस पहनाऊंगी। और इनको मैंने सोचा है कि दही चूड़ा खिलाकर भेजूँगी, क्योंकि रात में मैंने दही भी वो जमा लिया है, जामन डाल दिया था, तो दही चूड़ा इन लोगों को खिलाकर भेजूँगी। और चाय बनने के साथ साथ मैं कुकर पर आलू भी चढ़ा दूँगी, क्योंकि मेरा टारगेट है कि जब ये 10 बजे तक बाबू को छोड़ने आए तो कम से कम मेरा सब्जी पूड़ी और सब्जी और खीर तैयार रहे और गरम गरम मैं पूड़ी तलते जाऊंगी। तो यहाँ जब तक चाय होगी मैं आलू चढ़ा दूँगी और चूँकि मैं बिना नहाए इसीलिए खाना में लग गई हूँ कि आज मेरी दादी के एक्सपायर होने से जो 15 अगस्त है उस दिन 3 दिन ही हुआ था, तो मेरा बना हुआ भगवान को भोग नहीं लगेगा, इसीलिए मैं बिना नहाए ही इसमें लग गई हूँ। और चूँकि मुझे बाबू का जो ऑनलाइन क्लास होगा तो उसका बैकग्राउंड भी डेकोरेट करना है। कल का वीडियो आप लोगों ने इसके पीछे का वीडियो देखा होगा, जो कि मैंने बाबू के लिए बैच बनाया था, बिल्कुल अच्छा बना था, आप लोगों ने कमेंट भी किया था। तो चूँकि हर अलग अलग तरीके के बच्चे आते हैं, सबकी माँ बिल्कुल क्रिएटिव होती है, ऐसे नहीं हो मैं स्पेशल पीस हूँ, तो सब कोई अपना डेकोरेट करता है। तो बच्चे में क्या होता है कि अगर कुछ कमी रह जाता है तो बच्चे का मन छोटा हो जाता है। और मैं इन सब की बहुत ही शौकीन हूँ, आप लोगों को पता है सब कुछ खुद से करना। तो आज तो बैलून वगैरह डेकोरेट करने वाली हूँ और भी कुछ बैकग्राउंड के लिए बनाने वाली हूँ। तो चलिए अब यहाँ पर हम लोग आ गए हैं चाय पीने के बाद। वो तो उनको मैंने विदा कर दिया दही चूड़ा खिला करके, और उधर मैंने सब्ज़ी चढ़ा दिया, आलू परवल की छौंक लगा दी है। और ये जो पतला वाला पेपर आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया था, ये लाए थे, तो मुझे लगा चलो 3 कलर का है तो इसको बर्बाद नहीं करना है, तो मैं ये 2-3 फोल्ड करके इसको थोड़ा सा मोटा बनाकर वो पंखी वाला मैं बैकग्राउंड बनाना चाह रही हूँ, जो पंखे की तरह बनता है। तो मैंने सोचा इसको भी मैं इसको शामिल कर लेती हूँ डेकोरेशन में। और भी कुछ जिससे कि बैच बनाया था जिस पेपर से थोड़ा वो मोटा होता है, तो उससे भी मैं कुछ बना लूँगी। लेकिन अभी मतलब ये समझ लीजिए 8:30 बज रहे हैं सुबह के, वो निकल चुके हैं और 10:30 बजे से बाबू का ऑनलाइन क्लास है, 10 बजे बाबू आएगा और मुझे भी इतना देर में नहाना है, रेडी होना है। अगर स्कूल में कह दे कि मम्मी को भी आना है तो रेडी भी होना है। तो यहाँ पर मेरे पास बिल्कुल कम समय है, बार बार उठ के किचन भी जा रही हूँ, किचन भी देखना है। तो इस तरह से मैंने एक कार्टून लिया हुआ था, बेडशीट का कार्टून, जो आपको याद होगा मैंने बेडशीट में लगाया था, तो मैंने कहा था ये मैं काम में लाऊंगी। तो इस तरह से मैंने ये डेकोरेट करने का प्रयास किया, लेकिन चूँकि ये पेपर इतना पतला था कि ये बिल्कुल भी सूटेबल नहीं हो रहा था, तो फिर मैंने तय किया कि किसी तरह से इस पेपर को एक फोल्ड और कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने सारे को खोल दिया और इस तरह से एक बार फोल्ड करके फिर दोनों तरफ से इसको पंखे की तरफ फोल्ड किया, तो ये थोड़ा सा हैवी बना। ऊपर का पोर्शन जिस तरह के आप देख रहे हैं कई बार फोल्ड हुआ तो ये थोड़ा सा टिकने लायक बन गया था। तो फिर मैंने इसको बनाया और सोचिए आपको मैं इतना तेज़ी से दिखा रही हूँ, इसमें काफ़ी समय लग गया था। और जब ये बाबू को लेकर आए थे तो उसके बाद मैंने इनको एकदम रख लिया था कि नहीं आप मेरा हेल्प करिए बैलून फुलाने में, क्योंकि बैलून भी फुलाने में समय लगता है। तो इस तरह मैंने सारी पत्तियों को बना लिया है और इस कार्टून पर नहीं, एक बनियान का है कूट का, और मैं किसी भी चीज़ को जल्दी फेंकती नहीं हूँ, तो मैंने इसको यहाँ पर इक्वल कर लिया। और अब इसके पत्ती को बिल्कुल चिपका लूँगी। मैं इसको शेयर नहीं कर रही हूँ, बस थोड़ा दिखा रही हूँ। और मुझे मेरे दिमाग में मुझे नहाना भी है, पूजा तो आज नहीं करना है। अब यहाँ पर मैं इसमें पेस्ट कर लूँगी इसको इस तरह से रख के, और उसके बाद फिर मैं वो जो चक्र होता है उसको बनाऊँगी। तो इन छोटी छोटी चीज़ों को करने में समय तो बहुत लगता है, लेकिन ये यादगार पल होता है। आप फ़ोटो खींचिए, फेसबुक पर डालिए या अपने दोस्तों में शेयर करिए, व्हाट्सएप पर डालिए, तो ये सब अच्छा, ये सब जीने का एक तरीका है जो कि कुछ दिन बाद, अब तो फेसबुक यूट्यूब की दुनिया है जो कि आपको आपके बच्चे भी भविष्य में आपको देखेंगे, तो इसीलिए मैं ये सब करने में ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ। और ये यहाँ पर मैंने एक पतला सा कोट लिया, उसको इस तरह से चिपका दिया, क्योंकि बीच में जो वो चक्र बनता है अशोक चक्र, वो मैं बनाऊँगी। तो यहाँ पर इस तरह से इसको इससे बड़ा साइज काट के चारों तरफ से मैं इसको कट कर लूँगी और इसको पीछे की तरफ फोल्ड कर लूँगी और फिर स्केच पेन से, ब्लू स्केच पेन से बना लूँगी। तो आप लोग ज़रूर बताइएगा, इतना मेहनत करती हूँ और आप लोगों को कैसा लगता है मेरा ये मेहनत, मेरा ये प्रयास। और अप टू डेट रहती हूँ हर पर्व को लेकर। आज चूँकि बैलून वगैरह सब कुछ है तो मैंने इनसे बहुत रिक्वेस्ट किया है कि आप celebrate कीजिए अपना बर्थडे। पिछली बार तो आप लोगों को याद होगा कि क्या हुआ था, मैंने शेयर किया था आप लोगों के साथ। तो मैंने बहुत रिक्वेस्ट किया है, लेकिन ये बिल्कुल मना कर रहे हैं। क्यों मना कर रहे हैं तो मैं किसी वीडियो में आपको बताऊंगी और आगे देखती हूँ ये celebrate करते हैं या नहीं, ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पर इन सब चीज़ों को मैंने बना लिया है और बीच बीच में मैं उठ उठ कर जाती हूँ सब्ज़ी भी चलाने। सब्ज़ी में रस डालने के बाद ही मैं गई थी रूम डेकोरेट करने के लिए, और रूम ये सब लगा कर तो मैंने डेकोरेट कर लिया था, लेकिन बैलून नहीं फुला पाई थी और ख़ुद नहा कर आ गई थी, रेडी हो गई थी। लेकिन दूध इतना late से आया था कि खीर नहीं बन पाया था। तो इन्होंने ये भी कहा था कि मैं आज दोपहर में आऊँगा, 12-1 बजे के आसपास कोशिश करूँगा। तो अब ये भी देखते हैं कि ये आते हैं या नहीं। तो इस तरह से मैंने बना लिया है और छोटा छोटा प्रयास जो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। और यहाँ पर मैं मोटे वाले पेपर से जो स्टार्टिंग में मैंने आपको सीट दिखाया था उससे ये बटरफ्लाई बना लिया। तो इस तरह से और भी मैं उसको अच्छे से बनाती बटरफ्लाई फ्लाई, लेकिन मैं बहुत हड़बड़ में थी। और यहाँ पर वहाँ रूम डेकोरेट अभी कर दिया है मैंने और जल्दी जल्दी मैं यहाँ पर आ गई हूँ खीर में सब कुछ डालने के लिए। लेकिन इन्होंने ये कहा था कि मैं नहीं खाऊंगा, लेकिन ये रुके हुए थे क्योंकि मुझे बैलून इनसे फुलवाना था। तो अभी बाबू का ऑनलाइन क्लास शुरू नहीं हुआ है, तो मैं नहा कर मैंने ये ड्रेस पहना हुआ है और यहाँ पर खीर भी बना लूँगी क्योंकि खीर ठंडा ही खाने में अच्छा लगता है। तो सारा ड्राई फ्रूट्स वगैरह मैंने डाल दिया है, सब्जी और खीर रेडी हो गया है। लेकिन इनको जाना था, ये बोलें कि मैं अभी नहीं खाऊंगा, मैं 1 या 1.5 घंटे में फिर से आऊँगा। तो मुझे भी थोड़ा आराम मिला, चलो ठीक है खीर भी ठंडा हो जाएगा और थोड़ा सा मैं स्कूल में बाबू का प्रोग्राम भी करवा लूँगी 10:30 बजे से। तो इसीलिए इन्होंने, मुझे लगता है कि ये राहत की बात ये बोलें, इनको लगा कि अभी मुझे ये खिलाने में व्यस्त हो जाएगी तो फिर बच्चे का क्लास छूट जाएगा। तो इतना तो कोऑपरेट कर देते हैं, बहुत अच्छे हैं, कोऑपरेटिव इंसान हैं। तो यहाँ पर मेरा खीर रेडी हो गया है। उधर मेरे हस्बैंड बैलून फुलाने पर लगे हैं, बाबू भी उनको हेल्प कर रहा है और ये लोग तो आ ही गए हैं। तो जब आए थे इसका ड्रेस मैंने उतार दिया था। और आज मेरा बेटा टीवी पर भी आया था, तो चूँकि ऑफिस में झंडोत्तोलन हुआ था तो ये टीवी पर भी आया था और वहाँ पर इसने कुछ गाया वगैरह था। और यहाँ पर मेरी सब्जी और ये खीर रेडी है। अब यहाँ से मैं सीधा सब्जी को खाली करके रख दूँगी पॉट में और कढ़ाई वगैरह भी जमा करते ही जाऊँगी, जिससे कि किचन हमेशा साफ़ रहे। अगर मान लीजिए सच में ये आ गए दोपहर में और कुछ लोगों को लेकर आ गए, मुझे ये अंदेशा लगता है क्योंकि इनका आज बर्थडे है, तो ये दोस्त वगैरह को लेकर आ सकते हैं। और आज अच्छा खाना भी बन गया है समय के साथ। तो यहाँ पर मैंने किचन साफ़ कर लिया है, सब कुछ यहाँ पर रेडी कर दिया, कढ़ाई वगैरह चढ़ा चढ़ा के।
जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा।
और अब यहाँ पर बाबू का ऑनलाइन क्लास।
जहाँ सत्य अहिंसा और धर्म का पग पग लगता मेला, वो भारत देश है मेरा।
और यहाँ पर ये मूँछ लगा रहा है, भगत सिंह का रोल प्ले कर रहा है। और ये सब जो है क्लास में क्लास होने के बाद ये रोल जो चेंज हुआ तो उसके लिए मैम ने 5 मिनट का समय दिया।
सलामी दीजिए।
और इस तरह से मूँछ जो है बिल्कुल भी भगत सिंह वाला नहीं था, मेरे पास समय नहीं था, नहीं तो मैं मूँछ भी खुद घर में बना लेती।
जय हिंद वाला ये आपके।
ये बिल्कुल रावण वाला मूँछ है, अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन बच्चा है, मैंने इसको जो मिला जल्दी जल्दी में वो सब कुछ आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया ही था। और ये पिक इस तरह से डेकोरेशन हुआ था बैकग्राउंड का, तो बताइएगा ज़रूर कैसा था। ये जो मैंने सब कुछ रेडी किया बाबू को। और ऑनलाइन जब क्लास हुआ था तो मुझे नहीं कहा गया था कि माँ की भी आवश्यकता है, तो मैं एज it is इसी ड्रेस में थी। और उसके बाद यहाँ पर बाबू को अब कुछ खाने दूँगी क्योंकि वो भी दही चूड़ा खा के गया था। तो लगभग 11:15 11:30 बज रहा है। तो यहाँ पर अब मैं पूरी तल रही हूँ और खीर रेडी है, ठंडा भी हो गया है, सब्जी ज्यों का त्यों रखा हुआ है जिस तरह की आप लोग देख रहे हैं। अब देखती हूँ ये कब तक आते हैं। तो यहाँ पर मैं पूड़ी तल लूँगी और दूर से ही भगवान जी के आगे रख दूँगी और हम और बाबू मिलकर खा लेंगे। और आप लोग बताइएगा आप लोगों ने कैसे celebrate किया, क्या कुछ किया, आप लोग के बच्चे कितने बड़े हैं, क्योंकि मैं बहुत ही, और स्कूल से भी इतना अच्छा फीडबैक आया। स्कूल का भी आप किडजी स्कूल में पढ़ता है तो फेसबुक पर सर्च करिएगा तो आप देखिएगा मेरे बच्चे को उसमें डाला गया है, इसके सॉन्ग को भी मैं किसी वीडियो में स्पेशल इसके सॉन्ग को डालूँगी जब मैंने एडिट करके डाला है। कितना अच्छा इसने गाया है, एक छोटा बच्चा है आप समझ सकते हैं, फिर भी बहुत ही मैम लोग तो बोल रहे थे मैम ये सारा क्रेडिट आपको जाता है, आपने इस बच्चे के पीछे मेहनत किया है। और ये सच भी है, माँ को बहुत मेहनत करना होता है, जो भी माएँ हैं, सिर्फ मैं ही नहीं। तो यहाँ पर बस मैंने 5-6 पूड़ियाँ तली है और प्लेट लगा लूँगी, एक गिलास पानी रख लूँगी प्लेट पे और मैं और बाबू खा लूँगी, क्योंकि अभी लगभग 12 बज रहे हैं। तो अब निशा भी आती है तो वो 2-3 बजे आती है, तो निशा को भी मैंने कहा है निशा आज घर में आप बिल्कुल मत खाइएगा। और यहाँ पर और मैं कुछ ज़्यादा ही बना लेती हूँ, मुझे कम बनाने का आदत नहीं है। तो यहाँ पर मैंने प्लेट लगा लिया है, पानी रख लूँगी। तो अब हम और बाबू खा के थोड़ा सा आराम करेंगे। 12:30 बज गया था जब हम और बाबू लेटने गए, तो बाबू तो पूरा सो गया था तुरंत ही, क्योंकि वो बिल्कुल सवेरे उठा था। और यहाँ देखेंगे लगभग अभी 2 बज रहे हैं। तो निशा भी आ गई थी, लेकिन मैंने निशा को कहा नहीं निशा आप भी खा लीजिए। और मैंने ड्रेस इसीलिए चेंज किया था कि इनके कुछ मित्र आए थे, तो मैं जल्दी जल्दी यहाँ पर पूड़ी तल रही हूँ। और यहाँ पर मैंने ये बैंगल्स पहना था और इसी बैंगल्स के सरिया कलर की साड़ी पहनी ही थी और बाहर जाने वाली थी अपने बेटे को लेकर, पार्क वार्क जाती फ्रेंड लोग के साथ, लेकिन तब तक इनका फ़ोन आ गया हम लोग आ रहे हैं। फिर मैंने साड़ी चेंज कर दिया, कोई पिक वगैरह नहीं ले पाई। ये भी सोच रही थी कि आपके साथ कुछ वीडियो शेयर करूँगी, लेकिन मुश्किल से मैंने 15 मिनट के लिए साड़ी पहना था, अच्छे से तैयार भी नहीं हुई थी। ये लोग आ गए और इन लोगों का खाना पीना हो गया और अब ये जा रहे हैं। ये इसी गाड़ी से आए थे, इनके ऑफिस की गाड़ी है।
कौन सी?
तो इन लोगों ने खाना पीना खा लिया, ये लोग जा रहे हैं। इन लोगों के जाने के बाद फिर ये मेरे हस्बैंड आए थे शाम के 7 बजे। तो 7 बजे तक तो इन्होंने कोई भी बर्थडे celebrate नहीं किया, जबकि मैंने कहा सब कुछ डेकोरेट किया हुआ है, इतना बैलून पड़ा हुआ है, लेकिन इन्होंने एक भी नहीं सुनी। और अब हम लोग जा रहे हैं बाहर खाने के लिए। और मैं तो इतना थक गई थी कि मतलब एकदम सुबह से मैं तो बिल्कुल 4 बजे जगी थी, तब से एकदम आराम करने का समय नहीं मिला, थक गई थी। मेरा जाने का बिल्कुल भी मन नहीं था, लेकिन चूँकि इनका आज बर्थडे था तो इनके भी मन को रखना ज़रूरी था। तो ये बिल्कुल एकदम सिंपल ड्रेस में ये और बाबू आए थे, क्योंकि मैं इस वीडियो में बताना नहीं चाह रही थी, लेकिन मैं बता दूं कि मेरी सासू माँ जो है, इनकी जो माँ है, इनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, संभलने का नाम नहीं हो रहा ले रहा है। और अभी मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तो बगल में पूजा हो रहा है, तो आपको शंख की आवाज़ आ रही होगी संध्या का। तो यहाँ पर हम लोग रेस्टोरेंट आए हैं, तो यहाँ भी आप देखिएगा इतना अच्छा सजा हुआ था पूरा तिरंगा वाला बैलून से। बाबू तो बहुत एंजॉय कर रहा था। मैं तो यही कुर्ती मैंने डाल लिया जो कि मेरे बैंगल्स में मैचिंग हो रहा था, क्योंकि पेट में मेरा हल्का हल्का दर्द हो रहा था, मैं काफ़ी थक गई थी। आप समझ सकते हैं 4:30 बजे से उठ के लगातार लगी हुई हूँ। और जब दोपहर में सोने गई तो इनके फ्रेंड आ गए, उसके बाद शाम में सोची तो ये बिल्कुल सवेरे आ गए 6 बजे के आसपास। फिर चाय वाय पिया और 8 बजे के आसपास निकल ही गई। तो मैं बाहर का भी आपको साइड दिखाती हूँ, अपने टेबल की तरफ का इन्होंने लाइट ऑफ कर दिया और अच्छा भी लग रहा था। फिर खाना वाना काफ़ी कुछ, जैसे स्ट्रॉबेरी जूस हुआ या जिसको जो पसंद था हम लोगों ने खाया खाना वाना। तो वो भी मेरे जिद पर ये आए, मैंने कहा नहीं आपका बर्थडे है चलिए, क्योंकि चूँकि माँ है, माँ अगर बीमार रहती तो आप समझ ही सकते हैं। और मेरी माँ के बारे में भी एक बैड न्यूज़ है, तो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कभी, क्योंकि आप लोगों से बात करके मन बहुत अच्छा लगता है dear. आप लोग जब कमेंट करते हो तो बहुत राहत मिलती है। तो ये ड्रेस जो कि मैंने खुद बनाया है और ये बैंगल्स, और अच्छा ही लग रहा था। आप लोग भी बताइएगा कैसा लग रहा था। मैंने कोई भी मेकअप नहीं किया था, बिल्कुल सिंपल, ये बाहर का लोकेशन है, बाहर का लुक है। मैं इस तरह से उठ के आ गई थी, लेकिन बाहर आने के बाद बिल्कुल मन अच्छा लगने लगा, जैसे लग रहा था दिमाग से कुछ निकल गया है। इसीलिए कभी कभी बाहर भी आना चाहिए। और बाबू भी इंजॉय कर रहा था। तो तब तक यहाँ पे मैं आप लोगों से कुछ बोलना ही चाह रही थी, तब तक कुछ इन्होंने ऑर्डर किया था, आ गया था। तो आज का सफ़र यहीं पर dear. चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, अपना ध्यान रखिएगा। कल फिर मिलते हैं dear. इसीलिए लेट हुआ था वीडियो आने में, मैंने कारण बता दिया। Bye bye, love you all.